जै जिनेन बच्चो आज हम आपको कुछ ऐसी बातों के बारे में बताएंगे जिनें लोग fun, money या entertainment के लिए करते हैं पहली बार करने में तो उन्हें बहुत मज़ा आता है बट वो ये नहीं जानते कि इन चीजों को करते करते कब वो इनके addict हो जाते हैं इनकी आदत हो जाती है और अपना अच्छा बुरा सब कुछ भूल जाते हैं जैसे टीवी देखना कितना अच्छा लगता है It's so fun and mobile पूर games खेलने में तो और भी मज़ा आता है लेकिन आपको पता है कि जादा टीवी देखने से mobile पूर जादा देर games खेलने से हमें उसकी आदत हो जाती है और दीरे दीरे हमारी eyes weak हो जाती है ऐसे ही कुछ काम ऐसे होते हैं जिन्हें करने से पूरी life spoil हो जाती है उनके बारे में आपको बताते हैं सबसे पहले है जुआ खेलना मतलब gambling कोई भी ऐसे games जिनमें रुपए पैसे मतलब money से bet लगाकर हार या जीत decide होती है उसे जुआ कहते हैं for example lottery खेलना like raffle right कुछ लोग cards या house ही खेलते हैं और वो भी money से खेलते हैं तो वो भी जुआ या gambling कहलाता है धीरे धीरे ये games खेलना addiction बन जाती है और हम लोग easy money earn करने के लिए ये games बार बार खेलते हैं और हमें अपना सब कुछ लुटाना पड़ जाता है कभी कभी हम सब कुछ lose कर बैठते हैं तो हमें हमेशा hard work से ही money earn करनी चाहिए कभी भी gambling नहीं करनी चाहिए दूसरा है mass खाना मतलब non-witch food खाना अपने taste के लिए किसी भी living being को मार कर hurt करके खाना क्या अच्छी बात है हमें तो सभी जीवों के लिए sympathy या compassion रखना चाहिए non-witch food से जीवों का घात होता है और हमें हिंसा करने का पाप लगता है के लिए भी बहुत खराब होता है इसी लिए हमें कभी भी dead animal body मतलब non-witch food नहीं खाना चाहिए third है शराब पीना शराब means alcohol और liquor मतलब drinking a very very bad liquid called alcohol आपको पता है शराब या alcohol कैसे बनती है बहुत सारे fruits like grapes and other food grains जैसे की wheat या jaggery etc को बहुत दिनों तक सडाया जाता है जिससे उसमें trust जीव पैदा हो जाते हैं और वो fermented liquid alcohol बन जाता है जब हम इस alcohol को पीते हैं तो सब जीव मर जाते हैं हमें बहुत हिंसा का पाप लगता है और alcohol पीने से we also lose control over our thinking and our actions people start behaving very weirdly after drinking alcohol और alcohol से हमारा liver और हमारा nervous system भी खराब होता है एलकोहल की addiction slowly kills us इसलिए एलकोहल पीने से हमें हमेशा दूर रहना चाहिए फिर आता है चोरी चुपके से ही या बिना पूछे किसी की कोई चीज उठा लेना चोरी कहलाता है किसी की रखी हुई या भूली चीज को लेने को भी चोरी कहते हैं अच्छा बताओ चलते चलते अगर रोट पर आपको कोई toy पड़ा मिल जाए तो क्या उसको उठाने से भी चोरी का पाप लगेगा हाँ वो भी चोरी है क्योंकि वे आपकी नहीं है ना या कभी स्कूल से किसी की फ्रेंड की फैंसल, इरेजर, नोटबुक या कुछ भी बिना पूछे ले आएं तो उसे भी चोरी ही कहते हैं चोरी करने से हमें कोई भी पसंद नहीं करता और नहीं कोई हमारा फ्रेंड बनता है और चोरी एक पाप भी है याद है ना फिफ्थ इस शिकार करना मतलब हंटेंग कुछ लोग जस्ट फन के लिए आनिमल्स या बर्द्स को हंट करते हैं जंगल में जाकर जैसे डियर, लायन, टाइगर, एलेफेंस, बर्द्स, एक्सेटरा उनको एरोबो से या फिर गन से मार देते हैं अब आपने कुछ लोगों को फिशिंग करते हुए भी देखा होगा पर अपने एंटर्टेन्मेंट के लिए किसी लिविंग बींग को हर्ट करना तो बिल्कुल रॉंग है, है ना? इसलिए हमें ऐसा कभी भी नहीं करना चाहिए और कुछ एडिक्शन्स ऐसे होते हैं जिनसे हमारी फैमिली के रिलेशन्स भी बहुत खराब हो जाते हैं हमें मनी के लिए, एंटर्टेन्मेंट के लिए या जस्ट फन के लिए कभी भी गलत काम नहीं करने चाहिए गलत रिलेशन्स नहीं बनाने चाहिए फन के लिए किये हुए गलत काम, धीरे धीरे habits बन जाते हैं, हमें उनकी addiction हो जाती है, और हमारी पूरी life एकदम spoil हो जाती है इन गलत कामों को व्यसन भी कहते हैं, क्या कहते हैं व्यसन तो चलो, आज से हम सब promise करते हैं कि हम सभी व्यसनों का त्याग करेंगे, सभी addictions का त्याग करेंगे We will never get addicted to these bad things in our lives ठीक है, जै जनेंद्र